कांगड़ा किला एक ऐसा किला जिसका जिक्र महाभारत जैसे ग्रंथ में होता है। भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य के कांगड़ा शहर के बाहरी इलाके में शहर से बीस किलोमीटर की दूरी पर यह किला मौजूद है। यह किला अपनी हजारों साल की भव्यता, आक्रमण, युद्ध, धन और विकास का बड़ा गवाह है। यह शक्तिशाली किला त्रिगर्त साम्राज्य की उत्पत्ति को बताता है, जिसका उल्लेख महाभारत जैसे महाकाव्य में मिलता है। बता दें कि यह किला हिमालय का सबसे बड़ा और शायद भारत का सबसे पुराना किला है, जो ब्यास और उसकी सहायक नदियों की निचली घाटी पर स्थित है। इस किले के बारे में कहा जाता है कि एक ऐसा भी समय था कि जब इस किले में अकल्पनीय धन रखा गया था, जो इस किले के अंदर स्थित भरजेश्वरी मंदिर में बड़ी मूर्ति को चढ़ाया जाता था। इसी खजाने की वजह से इस किले पर कई बार हमले हुए और लगभग हर शासक, चाहे वो आक्रमणकारी हो या देसी शासक, सभी ने कांगड़ा किले पर अपना कब्जा करने की कोशिश की। यहाँ जाने वाले पर्यटक कांगड़ा किले के इतिहास के बारे में जानने के लिए बेहद उत्सुक रहते हैं और यह किला हिमाचल में आकर्षण का एक अनूठा नमूना है। आइए आपको बताते हैं कांगड़ा किले के इतिहास के बारे में। कांगड़ा के किले का निर्माण लगभग पैंतीस सौ साल पहले कटोच वंश के महाराजा सुशर्मा चंद्रा ने करवाया था। महाराजा सुशर्मा चंद्रा ने महाभारत में वर्णित कुरुक्षेत्र के युद्ध में कौरवों के साथ लड़ाई लड़ी थी। इसी लड़ाई में पराजित होने के बाद उन्होंने त्रिगर्त साम्राज्य को अपने नियंत्रण में ले लिया और कांगड़ा किले को बनवाया था। भरजेश्वरी के मंदिर को कांगड़ा किले के अंदर बनवाया गया था, जिसकी वजह से इस किले को भक्तों द्वारा मूल्यवान उपहार दान में मिलते थे। इतिहास से पता चलता है कि इस किले में अकल्पनीय खजाना था, जिसकी वजह से यह किला अन्य शासकों और विदेशी आक्रमणकारियों के द्वारा लूट करने की एक बड़ी जगह बन गई थी। कांगड़ा किले पर पहला हमला कश्मीर के राजा ने चार सौ सत्तर ईस्वी में किया था। इस किले पर पहला विदेशी आक्रमण एक हज़ार नौ ईस्वी में गजनी के महमूद गजनवी ने किया था। इसके बाद उसके नक्शे कदम पर चलते हुए तुर्की सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक ने इस किले पर कब्जा किया और उनकी मृत्यु के बाद उनके उत्तराधिकारी फिरोज शाह ने पदभार संभाला।
यह साफ नजर आता है कि सभी विदेशी आक्रमणकारियों ने खजाने की तलाश में ही कांगड़ा किले पर हमला किया था। ऐसा बताया जाता है कि महमूद गजनवी ने अपने आक्रमण के दौरान किले के अंदर मौजूद सभी लोगों को मार डाला था और अंदर मौजूद खजाना लूट लिया था। सोलह सौ पंद्रह में अकबर द्वारा तुर्की शासकों से कांगड़ा किले को पुनः प्राप्त करने के बावन असफल प्रयासों के बाद उसके बेटे को जहांगीर ने सोलह सौ बीस में किले पर कब्जा कर लिया था। सत्रह सौ अट्ठावन में कटोच के उत्तराधिकारी घमंड चंद को अहमद शाह अब्दाली द्वारा जालंधर का राज्यपाल नियुक्त किया। इसके बाद उसके पोते संसार चंद ने अपनी सेना को मजबूत किया और अंत में शासक अली खान को हराया और सत्रह सौ नवासी में अपने पूर्वजों के सिंहासन को फिर से हासिल कर लिया था। इस जीत से संसार चंद ने खुद को एक शक्तिशाली शासक साबित किया और पड़ोसी क्षेत्रों के कई राज्यों पर अपना कब्जा जमा लिया। इसके बाद पराजित राजा तब गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा से मदद मांगी। इसके बाद सिखों और कटोचों के बीच युद्ध हुआ और अठारह सौ छह में गोरखा सेना ने एक खुले द्वार से किले में प्रवेश कर इस किले पर कब्जा कर लिया। कांगड़ा किले पर हार के बाद संसार चंद को महाराजा रणजीत सिंह के साथ गठबंधन करना पड़ा। इसके बाद अठारह सौ नौ में गोरखा सेना पराजित हुई और अपनी रक्षा के चलते युद्ध से पीछे हट गई। इसके बाद अठारह सौ अट्ठाईस तक ये किला कटोचों के अधीन रहा, क्योंकि संसार चंद की मृत्यु के बाद रणजीत सिंह ने इस किले पर कब्जा कर लिया था। अंत में ब्रिटिशों ने सिखों के साथ हुए युद्ध के बाद इस किले पर अपना कब्जा जमा लिया। कांगड़ा किले का इतिहास युद्ध, खून, छल और लूट से भरा पड़ा है। इस किले की दीवार जब तक मजबूत बनी रही तब तक कि ये किला चार अप्रैल उन्नीस सौ पाँच को भूकंप में डूब नहीं गया।